इस यूटूब विडियो टुटोरियल में जहां आप सीखते हैं complete MS Office दोस्तों यह में DVD की recording है जिसकी sample recording में यूटूब पे डाले हुई है और MS Office में हम outlook के ओपर discuss कर रहे हैं आज हम आपको mails में default set करना आपको सिखाएंगे कि आप किस तरह से defaults चीज़ें सेट कर सकते जैसे कि आप new mail करते हैं या आफिक same receipt करते हैं जैसे कि default करसे हो सकता है जैसे कि same receipt की बात कर रहे हैं कि जब mails नई mail के लिए हमें same receipt करना पर रहा है open होते समय automatic send receipt होता है और आधे एक गंडे बाद automatic send receipt होता है लेकिन मैं एक particular time पर करना चाहता हूँ तो उस particular time भी क्या कर सकते हैं कैसे करें चलिए उसके बारे में और भी जो चीज़े डिफॉल्स चीज़ें उसके बारे में हम बात करेंगा तो उसके लिए हम five menu के options पर जाते हैं options में बहुत सारे हैं सबसे पहले general है general में यूजर ने की में किसने जन्मेट किया है colorful या डिफॉल्ट प्रोग्राम बगरा है उसके चीज़ें यहां पर दिख रही हैं आप मेल में अगर आप जाते हैं यहां आता है मेल का मेल का format HTML और इस टेक्स हो अब यहां ध्यान रखेगा अगर आपने यहां पर इस टेक्स लेक्स कर लिए तो आप मेल में ग्राफिकली फॉर्मेटिंग्स नहीं कर पाएंगा अब यहां आता है कि आपका spelling autocorrect ignore original message text in the reply and format मतलब कि अब mail type करोगे तो आपके spelling check होगा बड reply करोगे तो नहीं होगा तो इसमें आगे हम बात कर रहे थे send and receive के बारे में इसमें की formatting है send and receive send receive यहां देख रहा है इस पे send and receive पे click कीजिए अब यहां पे होता है schedule automatically send and receive every 30 minutes लेकि आप office में काम करते हैं इसको आप 2 minute ही पे लग सकते हैं कि हर 2 minute में आपका automatically होता रहे है send and receive send and receive आपको बार बार करने की जरुरत नहीं कि आपका अपने आप send and receive होता रहे है send and receive के लिए यहां पे इस्तमाल किया जाता है अब बात करते हैं signature की send and receive आता है जिसके हम लोग mail लिखते हैं तो आपको बार बार यहां नीचे thanks and regards जीप कुमार्या जो भी नाम लिखना लिखते हैं enter आते हैं अपना mobile लिखते हैं तो बहुत सा लोग का mail आपने देखा होगा कि उसमें graphically थोरी सी होती है बहुत सा लोग के mails में आपने देखा होगा कि थोरी सी graphically जैसे यह देखे इस तरह कि इस तरह की automatically कैसे करेंगे हैं कर बारा बार डामना तो उसकी हो जाएगा तो उसकी लिए भी हम file में जाते हैं option में आते हैं और इसकी mail वाले option में आपको यहां देखेगा create and modify signature for message अब signature पे click करते हैं तो default है अब new पे click करते हैं signature का नाम देती है जो भी है तो मैंने बोल दिया कि हो सकता है कि 2-3 signature हो वह साय लोग जाए 2-3 department के लिए काम करते हैं तो उस case में क्या होता है कि department name बगर अलग अलग होता है जैसे मैं ही एक report consultant अलग है हमारा training अलग है and regard और यहां कि मैं देता हूँ सुजीत कुमार सिंग वाई लंबर अग कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं और गई पर बना रखा है तो यहां भी अगर आप देना चाहते हैं तो यहां नहीं सकते हैं senior trainer and founder IPT and and www.google sorry कि यहां पे IPT India . यह हमने बना लिए अगर कोई पिक्चर्स वगर डालने आपको तो यहां पर यहां पर देखे पिक्चर्स है पर कंपनी का लोगो है तो आप यहां यहां से दाए यहां पर क्लिक कीजिए और जो पिक्चर्स चाहिए आपको पिक्चर्स आप से उठा सकते हैं मेरे पास फुलादों के पिक्चर्स नहीं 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 इमेज एक पर ओपन करके देखो ने कौन सी में यहां पर लचा है यहां पर शॉट इंस्य। पर यहां पर लाच लोगे एंसर्ट कर सकते हैं थेकहें थे एनघ Linkedram बड़के कैनी पर बनके अब जैसे की मैं ने नहीं और हूँ तो तो create करते हैं ये दिखरा है कि नीचे का ऑप्मस्ट आगे है यह रागा अब यहां पर दिख रहे हैं यहां options के अंदर में, options, mail, और यहां पे signature, एक simple signature, new पे, यहां पे, हम देटेट रिप 1, इसमें हम simple जा है, times इंडिकार वाला जा है, मैं picture इसमें नहीं रखना चाहते है, simple times इंडिकार वाला जाहते हैं, सब्सक्राइब, यहां पे इंटर मार्ने में दिक्कत मा हूँ, और मैं यहां पे senior trainer को छोड़ देता हूँ, यहां पे लिखता हूँ, report, consultant, और यहां पे बाकिस्ची दिखती हाँ, आप मेल्स खोलते हैं, तो यहां है by default, लेकिन आप यहां से right click किजिए, तो एक तरह कि आप कई सारे signature बनागते हो, और right click करके उस signature को अपलाएगा, यहां पी हमने आपको send and receipt के बारे हैं बताया, और उसके बाद हमने आपको बताया कि किस तरीके से हम signature, auto signature क्रिएट करेंगी, इसके बारे में आपके साथ हमने discuss किया, इस पर प्रैक्टिस कर लिजिए, अगली क्लास में, अगली क्लास की वीडियो में हम आपको mail handling के बारे में discuss करेंगी, अगर वीडियो आपको अच्छा चाह अलगा तो like केजिए, subscribe कीजिए, preference को recommend कीजिए, हाँ, अगर इसकी DVD आप purchase करना चाहते हैं, तो इसकी DVD आप purchase कर सकते हैं, मेरी website iptindia.com पे जहांपे मैंने outlook के बारे में सब कुछ समझाया हुआ है,